नमस्कार, आप सुन रहे हैं Radio Hindustan और मैं हूं आपके साथ आरजे अंजू। Radio Dharm Ganga में आज जानिए, क्या हनुमान जी रघुवंशी हैं? श्री गुरु चरण सरोज रज, निज मन मुकुर सुधारी। बरनव रघुवर बिमल जसु, जो दायकु फलचारी। इसका भावार्थ ये है कि श्री गुरु जी के चरण कमलों की रज से अपने मन रूपी दर्पण को साफ करके मैं श्री रघुनाथ जी के उस निर्मल यश का वर्णन करता हूँ, जो चारों फलों को देने वाला है, यानी कि धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष को। मित्रों, सांसारिक दृष्टि से भी अगर विचार करें तो आपने वो कथा तो सुनी होगी, हनुमान जी भी रघुवंशी हैं। जिस प्रसाद से राम, लक्ष्मण, भरत, शत्रुघ्न इन चार भाइयों का जन्म हुआ, उसी यज्ञ के प्रसाद से श्री हनुमान जी का भी जन्म हुआ। प्रसाद के रूप अलग-अलग थे। श्री हनुमान जी भी रघुवंशी हैं, इसलिए गोस्वामी जी ने कहा था कि बरनव रघुवर विमल जसु, मैं किसी बंदर के यश का वर्णन नहीं कर रहा हूँ, बल्कि रघुवीर के यश का वर्णन कर रहा हूँ, क्योंकि हनुमान जी रघुवंशी हैं। रघुवर माने रघुकुल श्रेष्ठ है, जिनको भगवान स्वयं रघुवर श्रेष्ठ कह रहे हैं। सुन सुत तो ही उरीन में नाही, उनकी श्रेष्ठता का वर्णन कौन करे। जिस प्रसाद से श्री भरत जी का जन्म हुआ, उसी प्रसाद से श्री हनुमान जी का भी। हमने संतों के श्रीमुख से सुना है कि पायस प्रसाद लेकर दशरथ जी राजभवन में आए हैं। कैकई जी सबसे सुंदर भी थी और दशरथ जी को सबसे प्रिय भी थी। तो कैकई जी को मालूम था कि प्रसाद मुझे दिया जाएगा। कैकई जी को विवाह के समय के वरदान की भी जानकारी थी कि मेरे पिताजी ने मेरा विवाह ऐसी शर्त पर किया है कि मेरे गर्भ से उत्पन्न पुत्र ही राज्य का उत्तराधिकारी बनेगा। संतानों की उत्पत्ति के लिए प्रसाद पहले मुझे ही दिया जाएगा, लेकिन हुआ इसके उल्टा। सबसे पहले दशरथ जी ने प्रसाद का आधा भाग कौशल्या जी को दिया और आधे का आधा भाग कैकई जी को दिया और कैकई का जी का माथा ठनक गया। कैकई जी क्रिया शक्ति है और क्रिया बहुत जल्दी ठनकती है। क्रिया में अहंकार होता है, अहंकार हमेशा ठनकता है। प्रसाद पाकर प्रसन्न होना चाहिए, लेकिन माथा ठनका लिया प्रसाद तो कृपा से मिलता है। कैकई कुनमुना रही थी और ऊपर चील उड़ रही थी। वहां से प्रसाद लेकर उड़ गई। जो मिला था वो भी चला गया। नियम यह है कि जो मिला है वह प्रभु का प्रसाद है। शीश पर धारण करो और उसे स्वीकार करो।
परमात्मा के दिए गए प्रसाद पर भी नुक्ताचीनी करोगे तो जो दिया है वो भी चला जाएगा। अब तो हाहाकार मच गया। यहाँ से प्रसाद लेकर चील जब आकाश में उड़ रही थी तो अचानक पवन का तेज झोंका आया। चूँकि पवन तो कृपा करने ही वाले थे, चील के मुख से वह प्रसाद गिरा और सीधे अंजना जी की गोद में जा गिरा। देखो, कृपा के लिए कोई पात्रता की आवश्यकता नहीं। कृपा प्रतीक्षा से आती है, कृपा स्वयंमेव आती है। दया मांगनी पड़ती है और कृष्ण प्रसाद के रूप में आती है। अंजना जी स्थिर बैठी थी और कैकई जी चंचल थी। आया प्रसाद चला गया, अंजना जी शांत बैठी थी। कृपा का प्रसाद अपने आप गोदी में आ गया। प्रतीक्षा करिए, धैर्यपूर्वक प्रतीक्षा करिए, प्रभु की प्रतीक्षा का प्रसाद स्वयं आएगा। अहिल्या जी बैठी थी स्थित चित्त धैर्यपूर्वक। भगवान स्वयं अहिल्या जी के द्वार पर आ गए। शबरी जी धैर्यपूर्वक प्रतीक्षा में बैठी हैं, भगवान शबरी जी के द्वार पर आ रहे हैं। विदुर विदुरानी जी धैर्यपूर्वक अपनी कुटिया में बैठे कीर्तन कर रहे हैं और प्रतीक्षा कर रहे हैं। भगवान स्वयं आकर द्वार खटखटाते हैं। प्रसाद प्रतीक्षा से प्रभु कृपा से मिलता है और उस प्रसाद का सेवन अंजनी माँ ने किया है। तो जिस प्रसाद से जन्म हुआ उसी यज्ञ के प्रसाद ने हनुमान जी का भी जन्म कराया। इसलिए भगवान ने कहा कि तुम मम प्रिय भरत ही संभाई। कई बार कथाओं में हम सुनते हैं कि भगवान जब लक्ष्मण जी की मूर्छा के समय रो रहे थे तो रोते रोते प्रभु बोल रहे थे कि मिला ही न जगत सहोदर भ्राता। देखो मरण के रुदन में पुरानी पुरानी घटनाएँ मनुष्य याद करके रोता है। आपने माताओं को रोते देखा होगा। वह किसी ऐसे अवसर पर जब रोती हैं तो बोलती जाती हैं। पुरानी पुरानी घटनाएँ उनको याद आती रहती हैं, रोती जाती हैं तो रुदन में हृदय निर्मल होता है और निर्मल हृदय में से पुरानी बातें याद आती जाती हैं। सज्जनों, राम कथा संजीवन बूटी है। वेद और पुराण यही पर्वत है। वेद और पुराण रूपी पर्वत यही राम कथा रूपी संजीवनी है, जो काम से मूर्छित जीव को जागृत कर सकती है। काम तो व्यक्तित्व को मार डालता है। आज जिसको राम नहीं जगा पा रहे, उसको संत के श्रीमुख से गाई गई राम कथा जगा रही थी। हनुमान जी संत है और राम कथा रची है वेदों में, पुराणों में। संजीवनी पर्वतों के शिखरों पर मिलती है। बाईस पर्वत हैं ऐसे जिनकी परिक्रमा की जाती है। गिरिराज, आबुराज, चित्रकूट, कैलाश आदि ये पर्वत वेद और पुराणों के प्रतीक हैं। ये पर्वत स्थूल नहीं है, ये जीते जागते शास्त्र हैं, ज्ञान है। इनमें ज्ञान व भक्ति के भंडार छुपे हैं औषधि को वैद्य की सलाह से ले और शास्त्रों को गुरुओं के चरणों में बैठकर पढ़ें। शास्त्रों के मर्म को सदगुरु जानता है। शास्त्री मर्मी सुमति कुदारी। इन कथाओं के पर्वतों के वेद के पुराण के मर्म को समझने वाले, इनके भीतर की कथाओं को समझने वाले सुमति जन हैं। सुमति लेकर जाओगे, श्रद्धा लेकर जाओगे तो कुछ मिलेगा, भाव लेकर जाओगे तो कुछ मिलेगा, नहीं तो पहाड़ खोदोगे तो कंकड़ पत्थर तो मिलेंगे पर मणियां नहीं मिलेंगी, क्योंकि इनको भी ज्ञान वैराग्य के नेत्रों से खोजना पड़ता है। तर्क और कुतर्क की बातों से कुछ नहीं मिलेगा। कोई ना कोई सदगुरु वहां से यह कथा लाते हैं। वेदों में पुराणों में जो कथा भरी है उनमें से शास्त्रज्ञ, वेदज्ञ, आचार्य, सदगुरु, संत उन मार्मिक कथाओं को निकालकर उनके मर्म को निचोड़कर आपको देते हैं, जो आपकी मूर्छा को दूर करते हैं। जैसे पुराणों को पढ़कर लोग कहते हैं कि कुछ नहीं है, केवल कपोल कल्पित कथाएं भरी हैं। ऐसा नहीं है, यह गूढ़ ज्ञान को रसीला बनाने के लिए कथानक के साथ जोड़ा गया है। लेकिन हमने कथानक को तो पकड़ लिया, पर कथानक के मर्म को नहीं पकड़ा। मर्म को कोई मर्मी ही पकड़ सकता है। तो आज के लिए इतना ही। धर्म गंगा में फिर से कोई दृष्टांत लेकर आपके सामने उपस्थित हो जाऊंगी। तब तक के लिए करते रहिए काम और लेते रहिए प्रभु श्री राम का नाम। नमस्कार।